Drishti IAS के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से, जिसमें हमने आपसे पूछा था हाल ही में किसके द्वारा NANDI Portal लॉन्च किया गया है। आपके ऑप्शन थे ऑप्शन ए खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय, ऑप्शन बी पशुपालन एवं डेयरी विभाग, ऑप्शन सी केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन और ऑप्शन डी पशु स्वास्थ्य के लिए अधिकार प्राप्त समिति। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी पशुपालन एवं डेयरी विभाग। आप में से कई व्यूअर्स ने इस प्रश्न का एकदम ठीक जवाब दिया है। इसी तरह अपने सुझाव, प्रतिक्रियाएं और जवाब हमें भेजते रहिए, हमें इसका इंतजार रहता है। चलिए अब आगे की बात को एक्सप्लेनेशन से समझते हैं। हाल ही में केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन यानी सीडीएससीओ के समन्वय से पशुपालन और डेयरी विभाग द्वारा NANDI Portal लॉन्च किया गया है, इसलिए विकल्प बी सही है। आपको बता दें नंदी का पूरा नाम NOC approval for new drug and inoculation system है, जिसे हिंदी में नई दवा और टीकाकरण प्रणाली के लिए एनओसी अनुमोदन के नाम से जाना जाता है। इस पोर्टल के साथ पशुपालन और डेयरी विभाग पशु चिकित्सा उत्पाद प्रस्तावों तक पहुंच और जांच के लिए पारदर्शिता के साथ नियामक अनुमोदन प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाएगा। ये पहल शोधकर्ताओं और उद्योगों को व्यावसायिक दृष्टिकोण से भी सहायता प्रदान करेगी। बताते चलें कि NANDI Portal भारतीय प्रधानमंत्री की डिजिटल इंडिया पहल को आगे बढ़ाने के लिए लॉन्च किया गया है। ये पशु टीकाकरण कवरेज पहल और मोबाइल पशु चिकित्सा इकाइयों के बाद एक और उल्लेखनीय कार्य है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी पशुपालन एवं डेयरी विभाग। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। तो पहला प्रश्न है, Quality Council of India के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी। कथन दो है, इसके अध्यक्ष को भारत के प्रधानमंत्री द्वारा नामित किया जाता है। और कथन तीन है, इसका नोडल मंत्रालय उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय है। उपरोक्त में से कितने कथन सही हैं ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई भी नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो कथन ही सही है। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। हाल ही में ओडिशा सरकार और भारतीय गुणवत्ता परिषद ने भुवनेश्वर में ओडिशा गुणवत्ता संकल्प यानी ओडिशा गुणवत्ता मिशन लॉन्च किया है। आपको बता दें कि भारतीय गुणवत्ता परिषद यानी क्यूसीआई की स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे में भारत सरकार और भारतीय उद्योग की द्वारा की गई थी, इसलिए कथन एक सही है। क्यूसीआई के अध्यक्ष को भारत के प्रधानमंत्री द्वारा नामित किया जाता है, इसलिए कथन दो भी सही है। इसके वर्तमान अध्यक्ष सेवी ग्रुप ऑफ कंपनीज के सीएमडी श्री जक्सय शाह है। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के औद्योगिक नीति और संवर्धन विभाग को क्यूसीआई से जुड़े सभी मामलों के लिए नोडल एजेंसी के रूप में नामित किया गया है, इसलिए कथन तीन सही नहीं है। इस प्रकार केवल दो कथन ही सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो कथन ही सही हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। जम्मू कश्मीर की आधिकारिक तितली किसे घोषित किया गया है? आपके ऑप्शन है टाइगर मिल्कविट तितली, ब्लू पेंसी तितली, ट्रोइड्स मिनोस या फिर डेलियास यूकेरिस। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, ब्लू पेंसी तितली।
हाल ही में जम्मू कश्मीर प्रशासन ने ब्लू पेंसी यानी Junonia orithya को केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की आधिकारिक तितली घोषित किया है, इसलिए विकल्प बी सही है। बता दें कि ब्लू पेंसी चमकीली नीली तितलियों की एक प्रजाति है जो दक्षिण पूर्व एशियाई देशों, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका के कुछ हिस्सों में पाई जाती है। ये प्रादेशिक ऑर्थोपॉड है जो 26 स्थानीय उप प्रजातियों में विभाजित है। इन तितलियों को सूरज की रोशनी पसंद है और अक्सर इन्हें जमीन पर सूरज की किरणों का आनंद लेते हुए देखा जा सकता है। हिमालय क्षेत्र में अपनी उपस्थिति के साथ ब्लू पेंसी परागण प्रक्रिया में योगदान देती है और पारिस्थितिकी तंत्र के स्वास्थ्य को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी, ब्लू पेंसी तितली। अगला प्रश्न है, 21 जून को सूर्य, आपके ऑप्शन है, अंटार्कटिक वृत्त पर क्षितिज के नीचे अस्त नहीं होता, दोपहर के समय भूमध्य रेखा पर ऊपर की ओर लंबवत चमकता है, मकर रेखा पर ऊपर की ओर लंबवत चमकता है, या फिर सूर्य कर्क रेखा के ठीक ऊपर होता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, सूर्य कर्क रेखा के ठीक ऊपर होता है। बीते 21 जून को ग्रीष्म अयनांत की स्थिति देखी गई। बता दें कि 21 जून को साल का सबसे लंबा दिन होता है और इस दिन को ग्रीष्म अयनांत या Summer solstice के रूप में जाना जाता है। ये तब होता है जब सूर्य सीधे कर्क रेखा पर होता है या विशेष रूप से तेईस दशमलव पाँच डिग्री उत्तरी अक्षांश पर, इसलिए विकल्प डी सही है। इस दिन पृथ्वी को सूर्य से अधिक मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होती है। 20, 21 या 22 जून को आमतौर पर उत्तरी गोलार्ध को सूर्य की रोशनी की अधिकतम मात्रा प्राप्त होती है। इसके विपरीत दक्षिणी गोलार्ध को 21, 22 और 23 दिसंबर को सबसे अधिक सूर्य की रोशनी मिलती है, जब उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबी रातें या शीतकालीन संक्रांति होती है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प डी, सूर्य कर्क रेखा के ठीक ऊपर होता है। अगला प्रश्न है, El Nino के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, El Nino वर्ष में दक्षिण पूर्व एशिया और भारतीय क्षेत्र में मानसून का मौसम सामान्य से लंबा और मजबूत होता है। कथन दो है, इसे केवल राष्ट्रीय समुद्री और वायुमंडलीय प्रशासन यानी एन ओ ए ए द्वारा घोषित किया जाता है। कथन तीन है, इसके कारण पूर्वी प्रशांत महासागर और आसपास के देशों जैसे चिली, पेरू और इक्वाडोर में कम वर्षा होती है। उपरोक्त में से कितने कथन सही है ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई भी नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक कथन ही सही है। हाल ही में विश्व मौसम विज्ञान संगठन यानी डब्ल्यू एम ओ ने चेतावनी दी है कि इस वर्ष El Nino घटना की संभावना के कारण भारत में वर्षा की स्थिति में कमी देखी जा सकती है। El Nino भूमध्य रेखीय प्रशांत महासागर में सतह के जल के असामान्य रूप से गर्म होने को संदर्भित करता है।
El Nino वर्ष में मानसून का मौसम आमतौर पर दक्षिण एशिया और भारतीय क्षेत्र में सामान्य से कम और कमजोर होता है, इसलिए कथन एक सही नहीं है। El Nino को केवल राष्ट्रीय समुद्री और वायुमंडलीय प्रशासन यानी NOAA द्वारा घोषित किया जाता है, जब ये पूर्वानुमान लगाया जाता है कि अगले कई महीनों और मौसमों तक तापमान में वृद्धि जारी रहेगी और वातावरण में संबंधित परिवर्तन होंगे। इसलिए कथन दो सही है। हालांकि इससे इक्वाडोर और उत्तरी पेरू में वर्षा कई गुना बढ़ जाती है, जिससे तटीय बाढ़ और कटाव की स्थिति पैदा होती है, इसलिए कथन तीन सही नहीं है। इस प्रकार केवल एक कथन ही सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक कथन ही सही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चित रहे John Goodenough किससे संबंधित है? आपके ऑप्शन है क्लिक केमिस्ट्री और बायोर्थोगोनल केमिस्ट्री, असममित ऑर्गेनोकैटलिसिस, जीनोम संपादन या फिर लिथियम आयन बैटरी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, लिथियम आयन बैटरी। हाल ही में रसायन विज्ञान में 2019 नोबेल पुरस्कार के सहविजेता John Goodenough का 100 वर्ष की आयु में निधन हो गया। John Goodenough lithium ion battery के विकास में अपने योगदान के लिए प्रसिद्ध थे, इसलिए विकल्प डी सही है। उल्लेखनीय है कि वो नोबेल पुरस्कार पाने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति थे। उन्हें 2019 में एम स्टैनली विंटिंगम और अकीरा योशिनो के साथ नोबेल पुरस्कार मिला। ये ध्यान दिया जाना चाहिए कि लिथियम आयन बैटरी के विकास में एक दशक से अधिक का समय लगा और ये पोर्टेबल फोन, टैबलेट और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों को शक्ति देने में सहायक रही। वहीं गुडइनफ के शोध ने पोर्टेबल उपकरणों और रिचार्जेबल बैटरी के साथ इस प्रौद्योगिकी में क्रांति लाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, लिथियम आयन बैटरी। अगला प्रश्न है, Manipur राज्य के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, सगोल कांगजेई एक मणिपुरी पोलो खेल है। कथन दो है, यहाँ इंडियन पीस मेमोरियल नाम का एक स्मारक स्थित है। और कथन तीन है, पुंग चोलोम मणिपुरी संकीर्तन संगीत और शास्त्रीय मणिपुरी नृत्य की आत्मा है। उपयुक्त में से कितने कथन सही हैं ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई भी नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, सभी तीनों कथन सही हैं। हाल ही में Manipur राज्य बीते कई दिनों से जारी हिंसक झड़पों के चलते सुर्खियों में बना हुआ है। बता दें कि Manipur भारत के पूर्वोत्तर में स्थित एक राज्य है। ये सांस्कृतिक रूप से भारत के समृद्ध राज्यों में से एक है। इसी क्रम में सगोल कांगजेई एक स्वदेशी खेल है जिसे मणिपुरी पोलो के नाम से जाना जाता है, इसलिए कथन एक सही है। वहीं इंडियन पीस मेमोरियल Manipur में एक प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थान है। यह स्मारक उन जापानी शहीदों के सम्मान में बनाया गया था जो भारतीय राष्ट्रीय सेना में शामिल हुए और अंग्रेजों के खिलाफ लड़े, इसलिए कथन दो सही है। इसके अलावा पुंग चोलोम या मणिपुरी मृदंगा अत्याधिक परिष्कृत शास्त्रीय नृत्य है जिसे मणिपुरी संकीर्तन संगीत और शास्त्रीय मणिपुरी नृत्य की आत्मा के रूप में जाना जाता है, इसलिए कथन तीन सही है। इस प्रकार तीनों कथन सही हैं। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प सी, तीनों कथन सही हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक समूह यानी डब्ल्यूबीजी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, ये सबसे पुराना और सबसे बड़ा बहुपक्षीय विकास बैंक यानी एमडीबी है। कथन दो है, इसे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ के साथ बनाया गया था। और कथन तीन है, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम यानी आईएफसी इसकी संस्थाओं में से एक नहीं है। उपरोक्त में से कितने कथन सही हैं आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, सभी तीन या फिर कोई भी नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी यानी केवल दो कथन ही सही है। हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री ने अमेरिकी कांग्रेस को अपने संबोधन में बहुपक्षीय विकास बैंकों के सुधार की आवश्यकता पर प्रकाश डाला। आपको बता दें कि विश्व बैंक समूह यानी डब्ल्यूबीजी सबसे पुराना और सबसे बड़ा बहुपक्षीय विकास बैंक यानी एमडीबी है, इसलिए कथन एक सही है। लेकिन पिछले कुछ वर्षों में एनएमडीबी और क्षेत्रीय विकास बैंक यानी आरडीबी उभरे हैं। इसे द्वितीय विश्व युद्ध के अंत में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ के साथ ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में बनाया गया था, इसलिए कथन दो सही है। इसमें अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक यानी आईबीआरडी, अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ यानी आईडीए, अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम यानी आईएफसी, बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी यानी मीगा और अंतर्राष्ट्रीय निवेश विवाद निपटान केंद्र यानी आईसीएसआईडी जैसी संस्थाएं शामिल है, इसलिए कथन तीन सही नहीं है। इस प्रकार केवल दो कथन ही सही है, यानी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प बी, केवल दो। अगला प्रश्न है, भारतीय मूल के व्यक्ति यानी Persons of Indian Origin के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इन्हें दोहरी नागरिकता रखने की अनुमति है और कथन दो है, यह आर्थिक, वित्तीय और शैक्षिक लाभों में एनआरआई के बराबर हैं। उपरोक्त कथनों में से कौन सा या से कथन सही है या फिर है आपको बताना है। आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या फिर न तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो कथन ही सही है। हाल ही में एक सूचना के अधिकार के तहत मांगी गई जानकारी में विदेश मंत्रालय ने खुलासा किया कि 2011 से 2022 के बीच करीब सत्तर हजार भारतीयों ने अपना पासपोर्ट सरेंडर कर दिया। आपको बता दें कि दुनिया भर में बड़ी संख्या में भारतीय प्रवासी रहते हैं। भारतीय प्रवासियों में अनिवासी भारतीय यानी एनआरआई और भारतीय मूल के व्यक्ति यानी Persons of Indian Origin शामिल होते हैं। भारतीय मूल के व्यक्ति यानी पीआईओ का अर्थ एक ऐसे विदेशी व्यक्ति से है जिसके पास कुछ शर्तों के आधार पर भारतीय पासपोर्ट होता है। भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत पीआईओ को दोहरी नागरिकता की अनुमति नहीं है। दोहरी नागरिकता के मामले में उन्हें तुरंत अपना भारतीय पासपोर्ट सरेंडर करना होगा, इसलिए कथन एक सही नहीं है। वह एनआरआई के समान अचल संपत्तियों के अधिग्रहण, धारण, हस्तांतरण और निपटान के समान प्रावधानों के हकदार हैं। वहीं उनके बच्चों को शैक्षणिक संस्थानों में प्रवेश लेने की अनुमति है, इसलिए कथन दो सही है। यानी इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, केवल दो कथन ही सही है।
चलिए अब हम पहुंच गए एपिसोड के अंतिम प्रश्न पर। तो अंतिम प्रश्न है, हाल ही में बाह्य अंतरिक्ष मामलों के लिए संयुक्त राष्ट्र कार्यालय यानी UNOOSA के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन है Simonetta Di Pippo, Ruchira Kamboj, Niklas Hedman या फिर आरती होल्ला मैनी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, आरती होल्ला मैनी। चलिए एक्सप्लेनेशन से की बात को समझते हैं। हाल ही में भारतीय मूल की सैटेलाइट इंडस्ट्री विशेषज्ञ आरती होला मैनी को वियना में बाह्य अंतरिक्ष मामलों के लिए संयुक्त राष्ट्र कार्यालय यानी UNOOSA के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है, इसलिए विकल्प डी सही है। पंजाब से जुड़ी यूनाइटेड किंगडम की आरती इटली की सिमोनीटा डी पिप्पो की जगह लेगी। अंतरिक्ष क्षेत्र में 25 वर्षों से अधिक के अनुभव के साथ आरती ने प्रबंधन और वकालत में अपनी भूमिकाएं निभाई हैं। वो सैटेलाइट इंडस्ट्री में एसोसिएशन ऑफ इंडिया के सलाहकार बोर्ड की सदस्य हैं। गौरतलब है कि UNOOSA संयुक्त राष्ट्र सचिवालय का एक कार्यालय है जो बाह्य अंतरिक्ष में शांतिपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देता है। ये संगठन सतत आर्थिक और सामाजिक विकास के लिए अंतरिक्ष विज्ञान प्रौद्योगिकी के उपयोग पर भी ध्यान केंद्रित करता है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, आरती होल्ला मैनी। चलिए अब नोट कर लीजिए आज के एपिसोड का अभ्यास प्रश्न। हाल ही में खबरों में रही Tam Pà Ling गुफा किस देश में स्थित है? आपके ऑप्शन है option A Vietnam, option B Indonesia, option C Laos या फिर ऑप्शन डी मलेशिया। तो व्यूअर्स इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना न भूलें। जल्दी मिलते हैं नए एपिसोड में कुछ और नए सवालों और जानकारियों के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।